दोस्तों आज मैं एक atta chakki repair करने आया हूँ। यहाँ पर ये आटा चक्की आप देख रहे हैं, इसमें प्रॉब्लम क्या है, इसमें सिंक्रोनस मोटर काम नहीं कर रही है। जहाँ से दाना यानी कि अनाज अंदर जाता है वो वाली मोटर काम नहीं कर रही है, बट मेन मोटर काम कर रही है। और इसमें एक दिक्कत और है कि यार बटन ऑन करते ही इसकी मोटर चालू हो जाती है, भले दाना गिरे या फिर ना गिरे। इसमें कोई बजर वाला सिस्टम नहीं है, डायरेक्टली मोटर चालू हो रही है। टोटल मिला के इसके कंट्रोलर से इसमें प्रॉब्लम आ रही है। पहले मैं आपको एक बार चला के दिखा देता हूँ। अगर इस प्रकार का कोई फॉल्ट आपके उसमें आता है तो आप हमारी वीडियो को देख के कुछ ना कुछ यहाँ पर नॉलेज ले सकते हैं। तो सबसे पहले मैं ऑन करता हूँ और आपको दिखाता हूँ। देखिए मोटर काम कर रही है और बटन ऑन करते ही काम कर रही है, बल्कि इसको ऐसा नहीं करना चाहिए था। और सिंक्रोनस मोटर बिल्कुल डेड है। सामने आप देख सकते हैं मोटर चालू है और प्रॉब्लम इसका कंट्रोलर से है। तो देखिए कंट्रोलर जो है प्रॉपर यहाँ पर वर्क नहीं कर रहा है, इसी से हम फॉल्ट को ढूंढेंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले हमें वोल्टेज चेक करना रहता है। जो सिंक्रोनस मोटर की जो ये वायर है, यानी कि ब्लू कलर की जो वायर है जो सिंक्रोनस मोटर के लिए जाती है, उसमें हमें कुछ भी वोल्ट यहाँ पर नहीं मिल रहे हैं। और यहाँ पर बगल में मेन मोटर की आप देख सकते हैं, वहाँ पर देखिए प्रॉपरली 220-30 जो भी है ना वोल्टेज आ रही है। तो इस वायर में जो प्रॉब्लम है उसका सॉल्यूशन यहाँ पर अब पहले तो मैं इस कंट्रोलर को खोलूँगा और देखूँगा, अगर यहीं से फॉल्ट का सॉल्यूशन निकल जाता है तो आपको यहाँ पर पता चल जाएगा, नहीं तो फिर मैं इस कंट्रोलर को रिपेयर करने का दूसरा वीडियो है ना बनाऊंगा, जहाँ पे आपको बहुत ही बारीकी से सभी फॉल्ट्स के बारे में समझाऊंगा। पहले हमें बेसिक फॉल्ट्स यहाँ पर देखने हैं। इस पर बहुत सारी वीडियोज़ मैंने ऑलरेडी बना के रखी हुई है, जिसमें आप हमारी वीडियो से सीख सकते हैं। कंट्रोलर के अलग अलग फॉल्ट्स के बारे में मैंने बताया हुआ है। तो यहाँ पर सारी वायर हमने खोल ली है और वायरिंग को ना उसकी मुश्किल नहीं होती है, बहुत ही आसान इसकी वायरिंग होती है। इस पर डिटेल वीडियो एक बना चुका हूँ, उसको आप देख सकते हैं। उसमें से कोई भी बंदा बहुत ही आसानी से इसकी वायरिंग करना सीख जाएगा। कौन सी वायर कहाँ के लिए जा रही है, कौन सी वायर कहाँ के लिए जा रही है, ये सब मैंने डिटेल से बनाया हुआ है। वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में या फिर कमेंट बॉक्स में पिन किया हुआ मिल जाएगा। वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक कर लेना। आप लोगों के लिए ऐसी छोटी छोटी और बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी हमारे चैनल पर आती रहती है और आती भी रहेंगी। फिलहाल इस कंट्रोलर के अंदर का जो फॉल्ट है इसको हम देखेंगे, आखिर फॉल्ट है तो कहाँ से है। अभी मैं कस्टमर के घर पे बिल्कुल लाइव यहाँ पर खोल रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पर वॉइस ओवर मैं लास्ट में मैं घर आके किया हूँ। वहाँ सामने वॉइस ओवर करना थोड़ा सा मेरे लिए भी मुश्किल हो जाता है, क्योंकि कई लोग बात कर रहे होते हैं तो उस वक्त और भी आवाज़ें डबिंग हो जाती है ना, तो वॉइस ओवर घर में किया है मैंने। अब देखिए यहाँ पर जो इसमें फॉल्ट निकल के आ रहा है, मेरे को तो दिख गया, अगर आपको नहीं दिखा तो मैं दिखाना चाहूँगा। ये जो बड़ी वाली रिले है ये फिजिकली यहाँ पर देखिए फूली भी लग रही है। देखिए ध्यान से देखिए, मैंने तोड़ भी दी है थोड़ा सा, जो फूली हुई इससे थी, यानी कि रिले का ही कुछ ना कुछ यहाँ पर फॉल्ट निकल के आ रहा है। यानी कि रिले शॉर्ट होके यहाँ पर उसने इंटरनली स्विच कर दिया ताकि वो मोटर चालू हो रही है, है ना। अब बाकी इसको फुल repairing तो अपने सेटअप पर ही करूँगा। फ़िलहाल कस्टमर ने यहाँ पर बोला था कि यार एक बार देख लो कहीं सही हो जाता है, तो मैंने तो बोल दिया था सही नहीं होगा क्योंकि कंट्रोलर का प्रॉब्लम है, इसके लिए प्रॉपर है ना अपने को सेटअप पे जाके अच्छी सी टेस्ट करना रहता है। बट कस्टमर के सेटिस्फेक्शन के लिए मैंने इसको खोला और अभी इसको और भी खोल के दिखाना चाहूँगा कि कुछ फॉल्ट है। अगर नीचे से कोई और प्रॉब्लम सर्किट बोर्ड में, काफ़ी बार सर्किट बोर्ड जल भी जाता है, है ना, इस तरीके से शॉर्टिंग बनती है, तो वो भी एक बार मैं खुद भी देख के यहाँ पर कस्टमर को सेटिस्फाई करना चाहूँगा। हाँ भाई इसमें ज़्यादा फॉल्ट है, मतलब कस्टमर को एक एवरेज बताना था कि लगभग इसमें कितना खर्चा आ जाएगा, तो इसलिए मैंने यहाँ पर इसको खोल के पूरा दिखाया है। तो देखिए यहाँ पर दरअसल कुछ फॉल्ट नहीं लग रहा, कहीं ना कहीं रिले से ही मेरे को फॉल्ट लग रहा है। बाकी तो इसको प्रॉपर है ना repairing आपको कल परसों मिल जाएगी। लेकिन काफ़ी लोग बोलते कि सर अगर माइक्रो कंट्रोलर हमारा repair नहीं हो पा रहा है या फिर इसमें कोई ऐसा फॉल्ट आ गया है, यानी कि सी आई सी नहीं मिल रही है, तो हम अपनी चक्की को है ना, आटा चक्की को डायरेक्टली चला सकते हैं। तो इसका भी एक सॉल्यूशन है। जी हाँ दोस्तों, इसका भी एक सॉल्यूशन है, वो आपको मैं भी मैं जस्ट यहीं पे बता दूंगा, है ना। जब तक ये Controller Repair नहीं होता, कस्टमर को भी मैंने ये ऑप्शन दे दिया कि आप भी ऐसा कर सकते हैं, डायरेक्टली माइक्रो कंट्रोलर के बिना आप चक्की को चला सकते हैं। फिलहाल यहाँ पर देख रहा हूँ और कस्टमर को भी दिखा रहा हूँ, बताते जा रहा हूँ। वो वॉइस तो मैंने यहाँ पर ओपन नहीं करी है, बट कस्टमर को भी मैं यहाँ पर थोड़ा सा समझा रहा था कि ये इसमें ऐसे फॉल्ट आता है, ऐसे फॉल्ट। भाई हम तो सभी को समझाते हैं क्योंकि है ना कहीं ना कहीं हमारा भी एक उद्देश्य रहता है कि सभी को सीखने को मिले, ताकि छोटी मोटी है ना नॉलेज पता भी रहेंगी तो आदमी खुद भी जानकार रहेगा, तो खुद भी repair कर सकता है, थोड़ा दिमाग लगाए तो। नहीं तो फिर कितने लोगों को तो सिखा के भी है ना पल्ले नहीं पड़ता। अब बात करते हैं मोटर को हम डायरेक्ट कैसे चलाएं बिना कंट्रोलर के। अब देखिए यहाँ पर नीली और काली वाली ये मेन मोटर की वायर है, ये वाली दो नीली दो काली मेन मोटर की वायर है, उनको दोनों आपस में अटैच कर लिया है। बस उसमें हमने 220 वोल्ट दे देना डायरेक्टली। ये देखिए ये ये नीली काली वायर को एक, एक आपस में हमने पैरेलल पे जोड़ लिया है, वो तो एक सिंक्रोनस की एक मेन मोटर की है। और देखिए इसमें डायरेक्टली हमने फेस न्यूट्रल डाल दिया, दोनों मोटर को हमने किसी भी तरीके से हमने फेस न्यूट्रल देना है मेन प्लग से। बस बस ये रहेगा कि डायरेक्ट चल जाएगी, लेकिन इसमें आपने है ना आना अनाज डालने के बाद फिर स्विच चालू करना पड़ेगा तो डायरेक्टली चल पड़ेगी। इस तरीके से देखिए मेन मोटर भी चल रही है और वो भी चल रही है। इससे फ़ायदा तो ये रहेगा कि यार आपका काम बन जाए, लेकिन मशीन डायरेक्ट चलने लगेगी, यानी कि स्विच ऑन करते ही मशीन डायरेक्ट चलने लगेगी। कंट्रोलर क्यों होता है? कंट्रोलर का जो मेन काम है आपके आ, सारे सिस्टम को बिल्कुल ऑटोमेटिक कर देना। आप गेहूं डालेंगे, उसके बाद जो सिंक्रोनस मोटर के पास दो सेंसर्स लगे हुए रहते हैं वो उसको सेंस करेंगे, कंट्रोलर को सिग्नल भेजेंगे, कंट्रोलर तब जाके ऑन होता है।
अब यहाँ पर हुआ क्या, जब आप डायरेक्टली इसको चालू करेंगे तो ना इसमें कंट्रोलर रहेगा ना कुछ रहेगा, बस सीधे मोटर में है ना पावर जाएगी और मोटर चालू हो जाएगी। बट इतना है कि यार अपना आपका जो है ना काम बन जाएगा, आटा जो है आपका निकलने लग जाएगा, यानी कि गेहूं पिसने का काम निरंतर जारी रहेगा। भाई कंट्रोलर को आपको बता दिया। एंड इसका जो नेक्स्ट वीडियो है इसकी repairing पे आने वाला है, आप उसको भी देख लेना, कहाँ पे फॉल्ट है, क्या फॉल्ट है, इसको बारीकी से हम ट्रेस करेंगे और आपको सिखाएंगे। फिलहाल मैं अपने सेटअप पर इसको सारा काम बताऊंगा आपको, तो कल उसका वीडियो आएगा। फिलहाल इस वीडियो को ना लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए, बाकी चैनल को ना सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वो आपकी मर्जी है, सीखना चाहते हैं तो। चलिए मिलते हैं कल इसकी repairing पे, तब तक के लिए टेक केयर।